यह स्वीट फॉल्स का जो जढ़ना यह है वो फॉल्स यह है पुरो व्यूपॉइंट यह व्यूपॉइंट से स्वीट फॉल्स को देखने का मजाई कुछ अला है गुड़ मॉर्निंग दोस्तों फिर से स्वादा थे आपका मेरे चैनल में आपनों देख रहे हो एक्स्प्रोर विशाल और मैं हूँ शीलॉंग वैली में आज मैं जाना हूँ लोकल साइट स्विंग करने के लिए शीलॉंग वैली शीलॉंग सिटी में बहुत साने से जगा है जो लोग टुडिस जाते हैं तो मुझे तो इसे पता नहीं है कौन-कौन से जगा है बट मैंने मेरा दोस्त नहाँ पर मेरा जो गाइड है फ्रेंक को मैं बुला लिया हूँ आप देख सकतो फ्रेंक की सिटी हो यह तो आज हम लोग जा रहे है एक्स्प्लोर करने शीलॉंग वैली तो चलिया गाइस घूम के आते हैं शीलॉंग वैली पिला ऑप लोग वैली बट मेरा इस घ्याव मेरा जो यह तोड़ ज़ा लोग लोग मेरा जगा बमने की सिटी ओच्डोर का लोग लोग चवर उन वर स्कावख एली घूम ऊपैज्प लोग। हो उन्र नोग ज्यरा के रहों वाट जनाब मैं घूमते गूमते आ चुक हो कि बहुत ही प्यारा से जगा पे इस जगा का नाम है स्वीट फॉल्स अब देख सकते हो स्वीट फॉल्स का है यह गाई यह पुरा वैली है यहां पार यह स्वीट फॉल्स चलिए थोड़ा सा पाज जाकर देखते हैं यह जगा में आपको दो चार चीज बहुत स्पेशलिटी है यह शिलॉंक का उतना पॉपुलर टूडिस देस्टिनेशन नहीं है पर ट्रुस्ट मी गाईज इस जगा आपका इस खुबसूरती इतना प्याला है इतना बढ़िया है मुझको नहीं पता क्यों जो टूडिस चाते कि इस जगा पे नहीं आते हैं आप देख सकते हो यह है स्वीट फॉल्स का जो ज़णना यह है फॉल्स यह है पुरा व्यूपॉंट से स्वीट फॉल्स को देखने का मजा ही कुछला है चलि और भ फर्स्ट ये हल्प हो जाता है लोकल जो सीन है उसके पुरा आइडी आपको मिल जाता है और दूसरा चीज है जनरल जो जगा है श्री लॉंग में चेना पुंजी में में जनरल जो टूरी स्पोर्ट है उस जगा प्रत तो पो कोई भी ले जा सकता है यह जो एक्सेप्शनल जगा है तुरा सा ओफबी ट्रबलिंग अगर आप करना चाहते हो मेरे तरह सो आपको ऐसा कोई चाहिए जो आपको हिल्प करे तो ब्रींग यू इन इस कांड आप आप बीड प्लेसे सो गाइस देखिये नजारा कैसा है शीर से लुक है दूरा वैली है यह जंगल है यहां पड़ यह फॉल है जिसका नाम है स्वीट फॉल देखने में इतना स्वीट है इसलिए शायद इसका नाम पढ़ा है स्वीट फॉल्स वेकर जगा तो इतना खास है गाईस ठूस्मी इसके लिए एक लाइक तो बनता ही है कर दो बनता है तो जनाब स्वीट फॉल को एक्स्प्लोड करने के बाद आप मुझे को जाना पड़ेगा तो चलिए देख तें और क्या क्या इंटरिस्टिंग साइच सिन्स है शीलॉंग वाली में तो जालिये काई वाद की जया को भी एक्स्प्लोर कर देते हैं और सुईट वॉल को ता गुडबाय कर देते हैं oh my god, my words are being echoed दोस्तों मेरा जो वोइस है इको होड़ा है I don't know, it's the first time I'm just feeling in a hill station में आकर my voice is being echoed so चलिए गाइस, इको होड़ा है मेरा वोइस ये भी थोड़ा सा प्यारा सा एक्स्पीरियंस था अब चलिए आगे देख्थे, आगे आगे, होता है क्या so दोस्तों चलते चलते में आचुका हूँ पिन मैं इस दा वर्ट लेग ये गाइस श्रीला नाली में ये जगा भौती फेमस है and you can see that a lot of shooters come over here to explore the beauty of this lake कर्काब देस्ट ले मुचाब दूख स्च थार्च। लात वोड़ दोस्यक्ता ले स्टार्च। there is a beautiful lake and this is a nice narrow way when I'm just walking over here only one thing I it's coming in my mind that is waah kya baat hai trust me guys Shillong Valley it's a full of lots of surprises full of lots of natural resources if you don't come over here you can't feel it so hope so guys through my video you are enjoying you are feeling the beauty of the nature the weather is so much selfish because it has not any permanent attitude it's always it is being changed continuously the weather is so much charming weather is so much beautiful and with this natural beautiful area trust me I'm just enjoying each and every moment Shillong is very much clean city here is clean city here is not a clean city people are very conscious about the cleanness guys if you go anywhere you will see you will find this kind of baskets these are the dustbins it is the eco dustbins you can see here all these dustbins are made by some organic way you can see all these everywhere you can see it you can see this cleanness everywhere her in sun to shillong may रहते है और गंदीगी नहीं करते है they use this kind of dust bins they throw their garbages in it Shilong Valley में इस लेक पर आखर मुझको याद आ रहा है बच्पन के बहुत प्यारा सा चीज yes guys I'm recalling my childhood for this hand pump दोस्ता अभी जो modern city में ऐसा the hand pump दिखाई नहीं देता है यहाँ पर एक green color ka hand pump है और यहाँ पर सामने देख सकते tap water भी है आप देख सकते you can compare it like that यह है past and this is and this is present यह है प्राचीन यह है modern yes guys बच्पन में मेरा घर में आईसा hand pump था I used to live in village in my childhood वहाँ पर इस hand pump में पांप कर करके पानी निकानला पड़ता था so I have lots of sweet memories are related with this guy's hand pump trust me मेरा बच्पन के घर याद आ रहा है जब में गाव में रह था अभी तो मैं शहर में रह रहा हूँ Kolkata में रह रहा हूँ it is a modern city वहाँ पर तो hand pump हैसे दिखाई नहीं देता है but आप जो लोग थोड़ा सा मैश्योड हो तो senior हो आपके घर में शायद बच्पन में hand pump था और अभी भी है so guys I hope so you can feel what's the emotion I have with this hand pump so चलिये हो गया मेरा ये पार्क का ट्रिप आप देख सकते हो ये लेक के बीच में दोनों तरफ लेक लेक के बीच में है ये लकडी का पूल ये भी है वाइट कलर का लकडी का पूल it looks so nice ये नेचर से बहुती सूट कर रहा है so आप देश से दो घंटे तीन घंटे टाइम लेकर आ सकते हो you can sit beside the lake, you can spend the time trust me, you will feel a peace in your mind so चलिए guys हम लोग निकलते हैं यहां से देखते हैं Shilong Valley में और क्या क्या देखने का जगा है दोस्तों अब दूर दूर तक जहां तक देख सकते हैं अब देख सकते हैं, अब देख सकते हैं this is a big field and it is the famous golf course of Shilong Valley दूर दूर आपने टोस्तों लेट में इंट्रोड आप मैं इसे ब्रुनो इन गॉल्फ कोर्स पे मुझको मिल गया है यह प्रुनो है यह खेल रहा है इसको वनर के साथ Hi Bruno, come here, come here, come here. Bruno, sweet boy. ये देख सकते हैं, Bruno camera तक कर तुर सा डर चुका है, but he is very sweet boy. Sweet boy, okay Bruno. Come here boy, come here. Okay, this is Bruno, but camera तक कर डर रहा है. चली इसको डलाते नहीं, अम लोग आगे निकल जाते हैं. Guys, इस गॉल्फ कोर्स के अंदर गॉल्फ चैंपियंशिप खेला जाता है, आप जब सोचिए, ये सामने है, पहार, पहारो, चार तरफ पहार है, पहारो के बीच में ये खुपसूरत सा मैदान है, इसके बीच में है छोटा सा ये पेड का एक जुंट, और आसपार्स देख सकते हो कितना हडियाली है, Guys, ये जगा तो इतना ब्यूटिफूल है, इतना प्यारा है, मैं लास्ट आदा घंटे से इस जगा पर बैठा था, कैसे है, ती 30 मिनिट क्रॉस हो गया, फिनिश हो गया, मुझको पता ही नहीं चला, Trust me, that place is very awesome, यहां पर लोग आते एक्सरसाइस करते हैं, यहां पर खेलते हैं, यहां पर Golf Championship भी खेला जाता है, You can say it's one of the very much socialized place in Shilong, दोस्तों यह Golf Course का दो पार्ट है, एक तो यह हिस्सा जो मैं अभी हूँ, और यह रस्ते के यह रोड उसके opposite side में दूसरा हिस्सा है, दोनों ही से में दोनों ही बहुत बड़ा है, लगबग वहां से, अब अगर यहां तक यहां से भी ज्यादा है, और लगबग 3-4 km, 3 km तो लगबग होगा यह पूरा मैदान, यह इतना बड़ा मैदान है, It takes long time to cross from one part to another but, doơi they don tबंड़ वहां उसके से, आइक प्राइब ükिजड़ा रड़ा श r eff to the dog don Gesch değil, will कि बड़ कोच इचके सी, जिस वते के में तो यहां रचर प्तो को तregनर है, झाल झाल झाल